और रोहित के पास एक प्रिस्टल में तेरा राउंड कार्टुस थे और आर्टिकल 370 अस्थाई प्रावधान सुप्रीम कोर्ट से जिस फैसले के उमीद की जा रही थी उससे जुड़ी महत्पूर्ण तत्थे 370 अस्थाई प्रावधान था इस वक्त पूरे देश की नजरे सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर पांच जजों की बैंच ये फैसला सुनाने जा रही है कि आर्टिकल 370 वैद था या इसे हटाया जाना सही था और इसे से जुड़ी ये ख़बर विले के बाद जेंड के अलग राज्ये नहीं रहा CJI का कहना है केंद्र के हर निर्ने को चुनाटी नहीं दी जा सकती सुप्रीम कोर्ट से बहत्पूर्ण फैसला सामने आया आर्टिकल 370 एक एस था यानि की टेंप्रेरी प्रावधान था और केंद्र के हर फैसले को चुनाटी नहीं दी जा सकती विले के बाद जेंड के अब अलग राज्ये नहीं रहा युद्र के हालात में 370 अंतरिम विवस्ता थी जो की गई थी यानि की टेंप्रेरी राश्पती शासन की वैदता पर दखल नहीं तो साफ तोर पर इन के अगर माइने निकाले जाएं तो 370 के पक्ष में सुप्रीम कोट 370 के इंद्र सरकार ने लागू किया था उसे परकरार रखने के संकेत के इंद्र के हर निर्ने को चुनोती नहीं दी जा सकती यूद के हालात में 370 यानि के धारात 370 जो लगाई गई थी वो अंतरिम विवस्ता थी एक टेंप्रेरी सॉलूशन था राश्पती शासन की वैदता पर भी दखल नहीं दिया जा सकता सीजी आई का कहना है तो एक ऐस्ताई प्रावधान था जमू कश्मीर भारत का अफिन अंग है जब उसका विले कर लिया गया था तेक महत्पूर्ण खबर इस समय सुप्रिम कोट से सीजी आई विले के बाद जैंड के भारत का अफिन अंग बन चुका है जो बातें समय निकल कर सामने आ रही है उसे साफ तौर पर ये कहा जा सकता है कि केंदर सरकार के इस निर्णे पर सुप्रिम कोट ने भी मोहर लगा दी है सिजी आई ने कहा कि युद के हालात में आर्टिकल 370 लगाई गई थी राशपती शासन की वैदता यानि उनकी कानूनी माननेता में दखल नहीं दिया जा सकता हर फैसले पर उंगली नहीं उठाई जा सकती हर फैसले में दखल नहीं दिया जा सकता राश्पती को 370 रद करने का अधिकार है और विले के बाद जैन्ड के अलग राज्जे नहीं रहा जैसे बाकी के राज्जे हैं भारत में वैसे ही जैन्ड के भी एक राज्जे है युद के हालात में एक टैंप्रेरी यानि की विकल्पिक विवस्था की गई थी लेकिन इसे बनाए रखे जाना या इसे हटा देना ये पूरी तरीके से राश्पती के अथीन आता है और राश्पती को